Hi Everyone, Welcome back to my channel guys आज गैज हम रिव्यू करने जा रहे हैं एक BP मशीन का जी हाँ friends एक हमने BP मशीन खरीदी है आज ही और दोस्तों ये BP मशीन जो है ये Omron ब्रेंट की है और friends इस मशीन को दोस्तों आप भी घर में जरूर होना चाहिए क्योंकि दोस्तों ये हमारी जो BP की मशीन है ये हमारा blood pressure दोस्तों तुलंद बता देती है बिल्कुल सही बता देती है वो भी किसी भी समय आप दोस्तों इससे अपना शरीक का BP नाप सकते हैं और खास कर दोस्तों अगर आपके घर पे diabetes या दोस्तों blood pressure की कोई भी patient है या कोई भी दोस्तों BP या शुगर की दवा खाता है तो आप पे घर पे ये machine जरूर होनी चाहिए क्योंकि दोस्तों इसी help से आप अपने दोस्तों परिवार को दोस्तों जो भैंकर बीमारी से बचा सकते हैं और इसकी help से friends अगर हमारे शरीर में किसी भी समय कोई भी BP में दोस्तों changes होते हैं तो तुरंथ हम medicine ले सकते हैं BP की या friends अपने doctor के पास जा सकते हैं दवाई लेने के लिए तो दोस्तों ये machine दोस्तों Omron company की है ये मैंने Amazon से मंगवाई है और friends ये आप देख सकते हैं ये Omron की है और इसका जो model है वो है HEM 7156 और इसके अंदर friends एक storage case दोस्तों included है और इसमें हमको पूरे 5 साल की warranty मिलती है और अगर कोई भी दिक्कत होती है तो 5 साल के अंदर हमारी machine जो है repair and replace करके Omron की तरफ से दी गाएगी और कोई भी दोस्तों इसमें जो है BP की machine में कोई भी इसमें error नहीं आती है ये बिल्कुल BP को accurate बताती है और ये Japanese दोस्तों company है तो ये trusted भी है 45 साल से दोस्तों ये blood pressure monitors का दोस्तों ये manufacture कर रही ये company और Omron का दोस्तों एक weight scale भी आता है और walking दोस्तों steps counter के लिए भी steps tracking के लिए भी एक device आता है और इसके कई सारे health products आते हैं तो उसी में से हमारी BP machine भी है ये कोई sponsor video बिल्कुल भी नहीं है मेरी ममी के दोस्तों blood pressure की problem है तो उनके लिए मैंने ये BP की machine especially खरीदी है क्योंकि उनका BP बहुत जल्दी घटा बढ़ता रहता है और ऐसे में दोस्तों blood pressure कितना बढ़ा कितना घटा और दवाई लेने से पहले कितना था दवाई देने के बाद में blood pressure कितना है तो दोस्तों हो हम self देख के नहीं जान सकते हैं उसके लिए हमको BP को नापना पड़ता है और BP कितना बढ़ा कितना घटा वो हमको machines ही बताती है और इस BP machine की खास बात यह है कि आप इस machine से खुद अपना blood pressure नाप सकते हैं इसको यूज करना बहुत ही आसान है बस अपनी आप आर्म पे इसको बांध लीजिए and blood pressure के इस monitor को on कर दीजिए आपका BP दोस्तों बिलकुल नपके आपके सामने आ जाएगा और आपको अगर pulse rate जाननी हो तो इसमें आप pulse rate पी अपनी body की देख सकते हैं वैसे ही काफी useful product है अगर आप इस product को दोस्तों purchase करना चाहते हैं तो नीचे description box में मिल जाएगा link आप वहां से इसे buy कर लीजिएगा ये आपके घर पे तो जरूर होना चाहिए अगर आपके घर पे कोई भी BP के patient है या आपके परिवार में किसी को BP की समस्या है और guys अगर हम इस machine के price की बात करें तो friends इस machine का जो price है वो है 3860 रुपे लेकिन दोस्तों अगर आप इसको Amazon से खरी देंगे तो आपको दोस्तों ये कम price में मिल जाएगी ये offer में दोस्तों आपको मिल सकती है इसको मैंने purchase किया है 3,299 रुपीज का जानी की 3300 की दोस्तों ये मेरी BP की machine मिली है और friends इसमें 5 सार की warranty भी है और खास बात दोस्तों इस BP machine की ये है कि इसमें जो battery पढ़के आती है वो friends Duracell होती है और Duracell की life बहुत साधा होती है तो friends इसकी battery almost आपकी फायां से 6 बहने तो आपको चली जहेगी और वैसे इस पर लिखा भी है कि ये 10,000 measurement करने की capacity रखती है ये batteries और इसमें जो कितनी batteries टाली जाएंगे वो भी हम आपको बता देते हैं इसमें फ्रेंट 4 AA batteries टाली जाएंगी और better performance के लिए आप Duracell का यूज क कर ये क्योंकि दोसको blood pressure काफी machine नापती है तो और आपको अच्छी reading के लिए अच्छी batteries ही यूज करनी चाहिए और ये काफी tight कर देती है हमारी arm को तब जाके BP बताती है इसलिए थोड़ा सा power भी machine में लगता है इसलिए आप अच्छे quality के batteries का ही यूज करिएगा जैसे की Durace अगर Duracell भी आप लेना चाहते हैं तो नीचे description में link है Duracell भी आप इसके साथ में ले सकते हैं वैसे cell इसमें पढ़के आते हैं तो आपको अगर जरूरत है extra cells लेने की तो आप वह भी ले सकते हमने link नीचे description box में provide करा दिया है और friends इसमें जो features है वो है Intelli wrap का feature ये अच्छे से wrap हो जाता है हमारी arm बे body movement detection है अगर आप move करेंगे अपनी body तो friends ये आपका BP नहीं शो करेगा आपको जो है rest में रहना है थोड़ी देर के लिए जब तक आपका BP ये में अज़र कर रहा है तो देर तक के लिए इसे pulse आपकी जो है वो देख सकते है IntelliSense है heartbeat ये आपकी बता ही है friends ये कफ wrapping guide है अगर कैसे आपको कफ पे बांगना है ये भी इसमें दोस्तों feature है इस अगर आपकी heartbeat कुछ color detect हो रही होगी तो भी ये error बता देगा तो काफी ज्यादा इसमें sensors है machine भी काफी अच्छी है 7156 और ज्यादा तर hospitals में भी आजकल friends digital machines ही use की जा रही है क्योंकि friends इससे बीपी को measure करना असान होता है इसके लिए इसमें error की भी chances कम रहते हैं और doctors की जादा तर इसी को भी suggest करते हैं digital इस figmo manometer को क्योंकि friends इससे जो बीपी होता है वो जल्दी measure हो जाता है और measure करने में काफी कम energy की भी जरूरत पढ़ती है कम time में हमको अच्छी reading मिल जाती ह इस machine की help से so friends हम आपकी knowledge के लिए बता दें कि एक average human का जो blood pressure होता है वो 120 mm-80 mmHg होता है जी हां दोस्तों 120 mmHg जो है healthy person का दोस्तों एक blood pressure होता है तो आशा करते हैं दोस्तों कि आपको इस machine से related सारी बातें समझ में आ गई होंगी इसके features समझ में आ गया होंगी इसकी price हमने बता दी है आपको अगर अभी भी आपके कोई doubts हैं यह machine कैसे use करी जाती है तो नीचे updates के साथ बने रहने के लिए मुझे Instagram पे भी DM आप कर सकते हैं तो आशा करता हूं दोस्तों कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी को बहुत पसंद आई होगी अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो हमारे चैनल को subscribe कर लिजे और साधी साथ इस वीड़े को like भी कर दीजे हमें Facebook और Instagram पे भी follow कर लिजेगा तो friends मिलेंगे आप से जल्दी एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लिजे और हमें Instagram पे भी follow कर लिजे